हेलो दोस्तों, आप सभी से बात करेंगे यहाँ पर Deepak Nitrite के बारे में। दोस्तों इस कंपनी में एक लेटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है, उसके बारे में बात करेंगे, जो दोस्तों यहाँ पर निवेशक के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी और पता भी चलेगा कि इसमें यहाँ पर हमें अपना परफॉर्मेंस कैसे रखना चाहिए, कौन दोस्तों यहाँ पर इसमें खरीदारी कर रहा है वो भी यहाँ पर हम आइडेंटिफाई करेंगे एंड हमें क्या करना चाहिए वो भी यहाँ पर हम इजीली दोस्तों अंडरस्टैंडिंग कर लेते हैं। देखिए Deepak Nitrite की बात करें दोस्तों तो काफ़ी दिनों से इसमें हमें करेक्शन दिखाई दे रहा है और अभी यहाँ पर हम जैसे चार्ट पैटर्न और जो भी यहाँ पर न्यूज़ वगैरह है वो देखेंगे और दोस्तों इसमें एवरेज करना चाहिए क्या वो भी यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। और इस कंपनी में जो वैल्यू ऐड करने वाली कुछ चीज़ें हैं वो भी यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। चलिए स्टार्ट कर लेते दोस्तों। आप फर्स्ट टाइम विजिट किए हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि आपके लाइक करने से दोस्तों काफ़ी लोगों को पता भी चलेगा एंड अंडरस्टैंडिंग भी होगी कि Deepak Nitrite में हो क्या रहा है। तो चलिए देख लेते हैं डिटेल। यहाँ पर दोस्तों जैसे स्टॉक के परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर हमें ढाई परसेंट के ऊपर की गिरावट अभी फिलहाल करंट में देखने को मिलती है स्टॉक की। और यहाँ पर देखिए मार्केट का प्रेशर होने की वजह से दोस्तों जो जो स्टॉक यहाँ पर अच्छा खासा रिटर्न कमा कर दे चुके हैं और जिनमें यहाँ पर रैपिडली ग्रोथ आती है, ऐसे स्टॉक में दोस्तों रैपिडली गिरावट भी हमें दिखाई देती है। ये बात अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। जो निवेशक कह रहे कि सर Deepak Nitrite इतना करेक्ट क्यों हो रहा है, इसमें गिरावट क्यों दिखाई दे रही है, तो दोस्तों एक रीज़न मैं आपको जैसे बता रहा हूं कि यहाँ पर आप देख सकते हैं जो स्टॉक ऐसा तेज़ी से रिटर्न देते हैं उनमें यहाँ पर हमें तेज़ी से गिरावट भी झेलनी आनी चाहिए। बोल तो हमें यहाँ पर उतना पेशेंस देना आना चाहिए, क्योंकि कमबैक करने का जो दम है इन कंपनी में रहता है। ऐसे कुछ पॉइंट भी है मैं आपका आगे रखूंगा भी। दोस्तों लंबे समय में इस स्टॉक ने सभी का यहाँ पर खेल बदल दिया। मैं आपको कहूँगा क्योंकि देखिए पूरी तरीके से जो पैसा कमा कर दिया है, आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि लंबे समय में जो भी निवेशक रहते हैं उनको पैसा क्यों मिलता है, क्योंकि सिचुएशन वाइज दोस्तों जो फ्लक्चुएशन आते हैं उन पर ध्यान नहीं रहता है लोगों का जो लॉन्ग टर्म में निवेश करते हैं। क्योंकि देखिए अब तक यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा बड़े निवेशक कभी भी ये छोटी मोटी गिरावट आ जाती है, बड़ी गिरावट आ जाती है तब खरीदारी करते हैं, बेचने की या निकल जाने की कोशिश नहीं करते दोस्तों। और हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर थोड़ा क्या गिर गया शेयर उसके पीछे लग गया, अभी यहाँ पर इसको बेचकर निकल जाए क्या, ये थिंकिंग आ जाती है हमारे माइंड में। हमें जो यहाँ पर सब्र का फल दोस्तों मीठा मिलना चाहिए वो मिलने के लिए समय देना पड़ेगा, एक बात याद रख लेना। अब यहाँ पर हम बात करेंगे न्यूज़ के बारे में। न्यूज़ क्या है देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो आपको बताना चाहूँगा किशोर झालारिया जो दोस्तों एक कंपनी आपको कहूँगा, उन्होंने इनसाइडर इसमें स्टॉक आपको बाइंग करते हुए नजर आएंगे और वो भी यहाँ पर 3.4 मिलियन के। और प्राइस देखेंगे दोस्तों तो दो हज़ार एक सौ बाईस रुपये के प्राइस पर इतना बड़ा माल अभी फिलहाल उठाया गया है। और आपको बताना चाहूँगा इतना बड़ा माल उठाने के पीछे क्या रीज़न है और यहाँ पर क्या खास बात इस कंपनी में नजर आई है। एक तो दोस्तों देखिए Deepak Nitrite के बारे में हमसे भी ज़्यादा इनके पास डिटेल होती है, क्योंकि देखिए एनालिसिस जो यहाँ पर करते हैं ज़्यादा यहाँ पर पैसा लगाने के लिए उनके पास दोस्तों टीम होती है, वो काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर उनका पैसा लोगों का पोर्टफोलियो मैनेजमेंट करते हैं तो टीम ज़रूर रखते हैं। और यही दोस्तों इसमें भी देखने को मिलेगा, जो यहाँ पर एक फर्म है उन्होंने यहाँ पर खरीदारी की है, वो भी हाई लेवल पर। देखिए अभी फ़िलहाल तो हमें दिखाई दे रहा है कि कितने पर 2000 पर मिल रहा है। जो फर्म ने दोस्तों यहाँ पर एक सौ बाईस रुपये स्टॉक प्राइस से महंगा खरीदा है, उससे हमें डिस्काउंट में मिल रहा है। तो हमें एक बात समझनी चाहिए कि इस कंपनी में हमें भी इंटरेस्ट ज़रूर दिखाना चाहिए दोस्तों, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि एल आई सी ने भी इसमें स्टेक बढ़ाया। मुझे बताना कि एल आई सी के पास पैसा ज़्यादा हो गया? नहीं दोस्तों, उनको पता है इसमें पैसा बनने वाला है, इसलिए उन्होंने पैसा लगाया। और Deepak Nitrite में मैंने आपको जैसे कहा कि मैं कम से कम दोस्तों यहाँ पर पाँच से दस सालों से भी यहाँ पर इसमें निवेश कर कर बैठा हूँ, इसलिए आपको कह रहा हूँ कि आप यहाँ पर जैसे निवेश कर रहे हो तो यहाँ पर आपका समय कितना देना है वो आप पर है डिपेंड, और आपको पैसा वैसा ही मिलेगा। क्योंकि मैं चार्ट पैटर्न दिखाना चाहूँगा, देखिए दस साल का कैसा रहा इसका और जर्नी भी कैसी है, ये देख सकते हैं। दस साल यहाँ पर दो हज़ार दस में कंपनी लिस्टेड हो गई दोस्तों, और बोलते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं Stock market में इसकी जर्नी स्टार्ट हो गई बाइंग सेलिंग के बारे में, स्टॉक के बारे में। और यहाँ पर हम जैसे देखें सत्रह रुपये का था और मेरा यहाँ पर आपको कहूँगा दो हज़ार ग्यारह का बाइंग है। और दोस्तों यहाँ पर तब बहुत कम क्वांटिटी खरीदी क्योंकि पता नहीं था कि इतना ज़्यादा परफॉर्म करेगा। फिर धीरे धीरे जैसे रिजल्ट वगैरह आए वैसे वैसे हमने यहाँ पर इसमें निवेश बढ़ाया। बट मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर काफ़ी अच्छा परफॉर्म जैसा मैंने एक्सपेक्ट किया था उससे भी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस इसने कर कर दिखाया। नो डाउट अभी आने वाले समय में तो इससे भी बढ़िया ये कंपनी इंप्रूवमेंट कर कर दिखाएगी दोस्तों। और मैं आपको एक ही बात अभी भी रिपीट करना चाहूँगा कि आप यहाँ पर लंबे समय का ही दाव लगाना, उसमें आपको पैसा काफ़ी ज़्यादा बनते हुए नजर आएगा। और यहाँ पर जैसे दोस्तों हम जैसे डिटेल में जाकर देखें, आज भी देखिए इसमें खरीदारी करने के लिए लोगों का इंटरेस्ट कम नहीं है। यहाँ पर देख लेना, आज भी यहाँ पर चार लाख छः हज़ार तीन सौ पचास क्वान्टिटी खरीदी गई है और फोर्टी फोर परसेंट वॉल्यूम का परसेंटेज है। तो Deepak Nitrite में वेटेज है तभी तो लोग जाकर खरीदारी कर रहे हैं। एक चार दस ऐसी क्वांटिटी लगातार खरीदी जा रही है। और जो दोस्तों मैं न्यूज़ के बारे में बता रहा हूँ, यहाँ पर जो किशोर जलारिया जो है दोस्तों ये फर्म है, यहाँ पर हम कह सकते हैं, या यहाँ पर इनसाइडर ट्रेड ट्रेडर वगैरह हम कह सकते हैं, बट उनका इंटरेस्ट अभी से नहीं, पिछले साल भी देखिए लास्ट ईयर में यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं Deepak Nitrite में उन्होंने लास्ट ईयर में भी यहाँ पर क्वांटिटी खरीदी थी। और उनका दोस्तों इंटरेस्ट जो है कंपनी में काफ़ी अच्छा रहा है। और आपको ये भी बात ज़रूर पता होनी चाहिए कि उनका निवेश क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि कंपनी में स्ट्रेंथ है बोलकर। जो स्ट्रेंथ का फ़ायदा उठाना चाहते हैं वही लोग दोस्तों अच्छे कंपनी में यहाँ पर निवेश करते हैं। और अभी कंपनी के पास organic, inorganic, fine, speciality chemicals, manufacturing wide range में दोस्तों कंपनी परफॉर्मेंस करती है। पेंट और यहाँ पर पॉलीमर्स, ऐसे वेरियस टाइप के इसके पास एडवांटेज है। गुजरात में, महाराष्ट्र में और तेलंगाना में इनके प्लांट है दोस्तों Deepak Nitrite के। वेटेज काफ़ी है और उसी तरीके से पैसा भी बना कर दिया है निवेशक को। कंपनी लार्ज कैप में आ गई दोस्तों, सत्ताईस हज़ार तीन सौ सत्तालीस करोड़ का इसका मार्केट कैप है, बीस हज़ार करोड़ से ऊपर चले गए बोले तो यहाँ पर ज़रूरी है मार्केट कैप के हिसाब से दोस्तों लार्ज कैप में ही आ रही है। और एक बढ़िया बात जो दोस्तों इसमें देखने को मिलनी चाहिए कि स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ कितनी अच्छी देखिए। कंपनी यहाँ पर कर्जा लगातार कम कर रही है, virtually debt free, almost debt free दोस्तों, वर्चुअली भी नहीं, पूरी कर्जा यहाँ पर अपना जो मुक्त हो गई, आप कहूँगा पूरी तरीके से डेट फ्री हो गई। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी में गुड प्रॉफिट की ग्रोथ है, डिलीवर करती है प्रॉफिट अच्छा दोस्तों। परफॉर्मेंस देखिए सिक्सटी फोर सी एच आर बहुत ही अच्छा है। और दोस्तों इस कंपनी ने जो लगातार ऐसे ही पाँच साल तक जो रिटर्न दिया आपको, इसमें जैसे अभी मिल रहा है रिटर्न वैसा ही इस कंपनी ने पाँच सालों में रिटर्न दिया। तो लगातार दोस्तों जो wealth Creation होगी वो काफ़ी तगड़ी होगी और वो कम समय में आपकी ज़्यादा पैसे बनने की वेल्थ यहाँ पर आपको क्रिएट करने के लिए कंपनी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस आपको दिखा देगी और आपको पैसा भी मिलेगा उसी तेज़ी से। अब यहाँ पर इसकी बैलेंस शीट वगैरह तो हम सभी जानते हैं, बहुत बार देखा है। अब यहाँ पर देख सकते हैं इसके पास दो हज़ार आठ सौ एक करोड़ का रिजर्व पड़ा है, तो इतना बड़ा रिजर्व है बोले तो कंपनी के पास स्ट्रेंथ है। और दोस्तों नेट प्रॉफिट की बात करें दो हज़ार दस में कंपनी के पास one hundred forty, seventy four sorry इतना ही नेट प्रॉफिट था। अब यहाँ पर देखिए अब फिलहाल कितना हो गया है, थोड़ा मैं आपको यहाँ पर इसके पहले का भी परफॉर्मेंस दिखाना चाहूँगा, दो हज़ार पंद्रह तक का है अभी डिटेल में। और यहाँ पर आप देख भी सकते हैं डिटेल में थोड़ा यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, आपको यहाँ पर फिफ्टी थ्री करोड़ का परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा नेट प्रॉफिट का, और बढ़कर अभी फिलहाल कितना हो गया है तो देख सकते हैं। तो डिटेल में आप बहुत अच्छे तरीके से एक बात ऑब्जर्व करेंगे तो पता चलेगा कि Deepak Nitrite ने काफ़ी इंटरेस्टिंग परफॉर्मेंस करके दिखाया और वेटेज भी वैसा इस कंपनी में दिखाई देता है। Thank you so much दोस्तों, I hope मुझे लगता है आप डिटेल समझ चुके हैं।